हेलो दोस्तों दोस्तों आज के क्लास में हम लोग पढ़ेंगे भारतीय इतिहास टॉप 150 question. दोस्तों ये ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट क्लास होने वाला है। मैं वही question लेके आया हूँ जो बार बार प्रश्न पूछे जाने वाले हैं। तो आइए चलते हैं अपने question के तरफ। दोस्तों क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि रोज़ के तरह आज भी हम इस क्लास में 150 प्लस question डिस्कस करेंगे, जो कि ये सारे onelinr question होंगे। आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप बिल्कुल निसंदेह इस क्लास को पूरा देखें, क्योंकि आपको बता दूं कि ये मैं छांट छांट के question निकाल के लाता हूं। ऐसा नहीं है कि मैं सारा question उठा लिया History का। तो आप लोग इन सारे question को अवश्य देखिएगा। तो चलते हैं अपने आज के क्लास के फर्स्ट question देख लेते हैं। आज के क्लास का फर्स्ट question है, अंग्रेजों के खिलाफ पहला विद्रोह किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो दोस्तों सन्यासियों के द्वारा अंग्रेजों के खिलाफ पहला विद्रोह शुरू किया गया था। नेक्स्ट है, आनंद मठ की रचना किसने की थी? तो आनंद मठ की रचना बंकिम चंद्र चटर्जी जी के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट है, भारतीय सुधार समिति की स्थापना किसने की थी? तो दादा भाई नौरोजी ने भारतीय सुधार समिति की स्थापना की थी। नेक्स्ट question पर चलते हैं। नेक्स्ट question है हमारा, भारतीय सुधार समिति की स्थापना कब और कहाँ हुई थी? तो दोस्तों अठारह सौ सत्तासी ईस्वी में इंग्लैंड में भारतीय सुधार समिति की स्थापना हुई थी, जो कि दादा भाई नौरोजी के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट है, कांग्रेस अपने पतन की ओर लड़खड़ाती हुई जा रही है, यह कथन किसका था? तो कर्जन का यह कथन था कि कांग्रेस अपने पतन की ओर लड़खड़ाती हुई जा रही है। नेक्स्ट question है, कांग्रेस क्षय रोग से मरने वाली है, यह किसका मानना था? तो अरविंद घोष का यह मानना था कि कांग्रेस क्षय रोग से मरने वाली है। नेक्स्ट है, ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स का चुनाव लड़ने वाले सर्वप्रथम भारतीय कौन थे? मोस्ट Important question है कि ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स का चुनाव लड़ने वाले सर्वप्रथम भारतीय कौन थे? तो वो दादा भाई नौरोजी थे, जो ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स का प्रथम भारतीय ऐसे व्यक्ति थे जो वहां जाके चुनाव लड़े थे। नेक्स्ट question है, नेक्स्ट question है, बंगाल के विभाजन की घोषणा कब और किसने की? तो 20 जुलाई 1905 ईस्वी में लॉर्ड कर्जन के द्वारा बंगाल का विभाजन, बंगाल के विभाजन की घोषणा की गई थी। नेक्स्ट है, बंगाल विभाजन के विरोध में किस आंदोलन की घोषणा की गई? तो बंगाल विभाजन के विरोध में स्वदेशी आंदोलन की घोषणा की गई थी। नेक्स्ट है, स्वदेशी आंदोलन की घोषणा कब और कहाँ की गई थी? तो 7 अगस्त 1905 ईस्वी को कोलकाता के टाउन हॉल में स्वदेशी आंदोलन की घोषणा की गई थी। नेक्स्ट question पर चलते हैं।
नेक्स्ट question हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट question है कि कांग्रेस के किस अधिवेशन में पहली बार स्वराज्य की मांग प्रस्तुत की गई? स्वराज दोस्तों मतलब हो गया स्वराज का कि स्वयं का राज। तो सन 1906 ईस्वी में कोलकाता में हुए अधिवेशन में कांग्रेस के द्वारा पहली बार स्वराज की मांग प्रस्तुत की गई थी। नेक्स्ट question पर चलते हैं। नेक्स्ट है, किसने पहली बार कांग्रेस के अधिवेशन में स्वराज की मांग प्रस्तुत की? तो दादा भाई नौरोजी ने। दादा भाई नौरोजी ने कांग्रेस के अधिवेशन में सबसे पहले स्वराज की मांग प्रस्तुत की थी। नेक्स्ट है, किस अधिवेशन के बाद कांग्रेस दो दलों में विभाजित हो गई? तो सूरत अधिवेशन के बाद कांग्रेस दो दलों में विभाजित हो गई। जैसा कि आप नीचे देख सकते हैं, गरम दल और नरम दल। तो हमारा नीचे वाला question है, कांग्रेस जिन दो दलों में विभाजित हुई उसका नाम क्या था? तो एक का नाम गरम दल था और दूसरे का नाम नरम दल था। नेक्स्ट question पर चलते हैं। नेक्स्ट question है, सूरत अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो रास बिहारी बोस ने सूरत अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। नेक्स्ट है, अमार सोनार बंगला गीत किसने लिखी थी? तो रविंद्रनाथ टैगोर ने अमार सोनार बंगला गीत लिखी थी। नेक्स्ट है, अमार सो अमार सोनार बंगला गीत कौन से देश का राष्ट्रीय गीत बना? तो वो बांग्लादेश का राष्ट्रीय गीत है, अमार सोनार बंगला। नेक्स्ट question पर चलते हैं। नेक्स्ट question है, अभिनव भारत नामक संस्था की स्थापना किसने की? तो 1940 ईस्वी में विनायक दामोदर दास सावरकर ने अभिनव भारत नामक स्थान की स्थापना की थी। नेक्स्ट है, बाल गंगाधर तिलक को भारतीय संतोष का जनक किसने कहा था? तो वैलेंटाइन सिराले ने बाल गंगाधर तिलक को असंतोष, भारतीय असंतोष का जनक कहा था। नेक्स्ट है, Indian होम रूल लीग की स्थापना कब और किसने की थी? तो 1905 ईस्वी में लंदन में श्यामजी कृष्ण वर्मा ने Indian होम रूल लीग की स्थापना की थी। नेक्स्ट question पर चलते हैं। नेक्स्ट question है, मुस्लिम लीग का उदय किस सम्मेलन में हुआ था? तो 30 दिसंबर 1986 को ढाका के नवाब सली उल्ला खां के निमंत्रण पर हुए सम्मेलन में मुस्लिम लीग का उदय हुआ था। नेक्स्ट है, जिस सम्मेलन में मुस्लिम लीग का उदय हुआ उसके अध्यक्ष कौन थे? तो नवाब वकार नवाब वकार उल उस सम्मेलन के अध्यक्ष बने थे जिसमें मुस्लिम लीग का उदय हुआ था। नेक्स्ट है, मुस्लिम लीग का संविधान कब और कहाँ बना था? तो 1960 ईस्वी में कराची में मुस्लिम लीग का संविधान बना था। नेक्स्ट है, विलियम कर्जन वाइली की गोली मारकर हत्या कब और किसने की थी? तो दोस्तों विलियम कर्जन वाइली की गोली मारकर हत्या 1 जुलाई 1909 ईस्वी में मदन लाल ढींगरा के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट question पर चलते हैं।
नेक्स्ट question है, ब्रिटिश राज्य में दिल्ली भारत की राजधानी कब बनी थी? तो 1912 ईस्वी में दोस्तों भारत की राजधानी दिल्ली बनी थी। नेक्स्ट है, गदर पार्टी की स्थापना कब और कहाँ हुई थी? तो 1 नवंबर उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में सैन फ्रांसिस्को अमेरिका में गदर पार्टी की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट है, गदर पार्टी किसके नेतृत्व में बनी और इसके पहले अध्यक्ष कौन थे? तो लाला हरदयाल के नेतृत्व में गदर पार्टी बनी थी और इसके पहले अध्यक्ष सोहन सिंह भखाना थे। नेक्स्ट है, महात्मा गांधी को केसर हिंद की उपाधि से कब नवाजा गया था? तो सन 1915 ईस्वी में महात्मा गांधी को केसर हिंद की उपाधि से नवाजा गया था। नेक्स्ट question की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट question है, एनी बेसेंट ने होम रूल लीग की स्थापना कब और कहाँ की थी? तो सितंबर 1916 ईस्वी में मद्रास में एनी बेसेंट के द्वारा होम रूल लीग की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट question है, भारती भारती करने वाला साजिश भर दोस्तों question है, भर्ती करने वाला साजिद किसे कहा गया था? तो दोस्तों भर्ती करने वाला साजिद महात्मा गांधी को कहा गया था, क्योंकि प्रथम विश्व युद्ध के दौरान गांधी जी ने लोगों को सेना में भर्ती होने के लिए प्रोत्साहित किया था। उसी समय गांधी जी को भर्ती करने वाला साजिद कहा गया था। नेक्स्ट question है, साबरमती आश्रम की स्थापना कब और किसके द्वारा और कहाँ किया गया था? तो दोस्तों 1916 ईस्वी में महात्मा गांधी जी के द्वारा अहमदाबाद गुजरात में साबरमती आश्रम का स्थापना किया गया था। नेक्स्ट question पर चलते हैं। नेक्स्ट question है, चंपारण आने के लिए गांधी जी को किसने प्रेरित किया था? तो सन 1917 ईस्वी में बिहार के किसान नेता राजकुमार ने महात्मा गांधी जी को चंपारण आने के लिए इनवाइट किया था, यानी कि प्रेरित किया था। नेक्स्ट है, सत्याग्रह का सर्वप्रथम प्रयोग गांधी जी ने कहाँ किया था? तो दोस्तों दक्षिण अफ्रीका में सबसे पहले महात्मा गांधी जी के द्वारा सत्याग्रह किया गया था। उसके बाद की बात की जाए तो भारत में किया गया था। नेक्स्ट question है हमारा, भारत में सत्याग्रह का सबसे पहले प्रयोग गांधी जी ने कहाँ किया था? तो जो दोस्तों गांधी जी के जीवन में सत्याग्रह फर्स्ट बार दक्षिण अफ्रीका में किया गया था और भारत की बात की जाए तो सन 1917 ईस्वी में चंपारण बिहार में महात्मा गांधी जी के द्वारा सत्याग्रह किया गया था। नेक्स्ट question पर चलते हैं। नेक्स्ट question है, चंपारण विद्रोह के कारण अंग्रेजों को कौन सी प्रथा समाप्त करनी पड़ी थी? तो दोस्तों चंपारण विद्रोह के कारण अंग्रेजों को तिनकठिया प्रथा को समाप्त करनी पड़ी थी। नेक्स्ट है, महात्मा गांधी ने पहली बार भूख हड़ताल किसके समर्थन में किया था? तो दोस्तों 1918 ईस्वी में अहमदाबाद मिल मजदूरों के हड़ताल के समर्थन में महात्मा गांधी ने पहली बार भूख हड़ताल किया था। नेक्स्ट है, रोलेट एक्ट कब लागू किया गया था? तो मार्च 19 मार्च 1919 ईस्वी को रोलेट एक्ट लागू किया गया था। नेक्स्ट question की तरफ चलते हैं।
नेक्स्ट question है, रोलेट एक्ट क्या था? तो दोस्तों, रोलेट एक्ट एक ऐसा कानून था जिसके तहत किसी भी संदेहास्पद व्यक्ति को बिना मुकदमा चलाए गिरफ्तार किया जा सकता था और उसके खिलाफ न तो कोई अपील, ना कोई दलील और ना कोई वकील किया जा सकता था। नेक्स्ट question है, गांधी जी ने रोलेट एक्ट के विरोध में देशव्यापी हड़ताल कब शुरू की? तो 6 अप्रैल 1919 ईस्वी को गांधी जी के द्वारा रोलेट एक्ट के विरोध में देशव्यापी हड़ताल चालू किया गया था, शुरू किया गया था। नेक्स्ट question के तरफ चलते हैं। नेक्स्ट question है, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? तो 13 अप्रैल 1919 ईस्वी को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। नेक्स्ट है, जलियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ हुआ था? तो अमृतसर पंजाब में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। नेक्स्ट question है हमारा, जलियांवाला बाग हत्याकांड का नेतृत्व कौन कर रहा था? तो जनरल डायर ने जलियांवाला बाग हत्याकांड का नेतृत्व कर रहा था। नेक्स्ट question के तरफ चलते हैं। नेक्स्ट question है, जनरल डायर की हत्या किसने की थी? तो ऊधम सिंह के द्वारा जनरल डायर की हत्या कर दी गई थी। नेक्स्ट है, जलियांवाला बाग हत्याकांड के पीछे वजह क्या थी? तो दोस्तों, डॉक्टर सत्यपाल और सैफुद्दीन किचलू की गिरफ्तारी, डॉक्टर सत्यपाल और सैफुद्दीन किचलू की गिरफ्तारी के विरोध में हो रही जनसभा पर जनरल डायर जनरल डायर ने अंधाधुंध गोली चलवाई थी। अंधाधुंध गोली चलाने का आदेश दे दिया था जनरल डायर ने, जिसकी बाद में ऊधम सिंह के द्वारा हत्या कर दी गई थी इसी के विरोध में, इसी के वजह से। नेक्स्ट question पर चलते हैं, जलियांवाला बाग हत्याकांड में कितने लोगों की मौत हो गई थी? तो सरकारी रिपोर्ट के अनुसार बात की जाए तो तीन सौ उन्यासी और कांग्रेस समिति के अनुसार बात की जाए तो करीब एक हज़ार लोग मारे गए थे जलियांवाला बाग हत्याकांड में। नेक्स्ट question के तरफ चलते हैं। नेक्स्ट question है हमारा, जलियांवाला बाग हत्याकांड में किस भारतीय ने जनरल डायर का सहयोग किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा हंसराज। हंसराज ने जलियांवाला बाग हत्याकांड के में जनरल डायर का सहयोग किया था। नेक्स्ट है, किसने जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में वायसराय की कार्यकारिणी परिषद की सदस्यता से इस्तीफा दे दिया था? तो शंकरन नायर ने जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में अपने वायसराय के कार्यकारिणी परिषद की सदस्यता से इस्तीफा दे दिया था। नेक्स्ट question के तरफ चलते हैं। नेक्स्ट question है, किसकी अध्यक्षता में ब्रिटिश सरकार ने जलियांवाला बाग हत्याकांड की आठ सदस्यीय जांच समिति गठित की थी? तो लॉर्ड हंटर की अध्यक्षता में ब्रिटिश सरकार ने जलियांवाला बाग हत्याकांड के आठ सदस्यीय जांच समिति गठित की थी, जो कि जनरल डायर को बाद में ये बता दिया गया था कि उसमें उसकी कोई गलती नहीं थी। नेक्स्ट question है, जिस जांच समिति का गठन ब्रिटिश सरकार ने किया उसके सदस्यों में कितने भारतीय थे? तो दोस्तों उसमें तीन भारतीय शामिल थे। जो जांच लॉर्ड हंटर की अध्यक्षता में जो आठ सदस्यीय जांच समिति गठित की गई थी उसमें तीन भारतीय भी शामिल थे। नेक्स्ट question के तरफ चलते हैं। नेक्स्ट question है, कांग्रेस किसके नेतृत्व में जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए आयोग गठन की थी या आयोग का गठन गठित की थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा मदन मोहन मालवीय। इस आयोग के अन्य मदन मोहन मालवीय इसके हेड थे और इस आयोग के अन्य सदस्य में मोतीलाल नेहरू और गांधी जी भी थे। नेक्स्ट है, जलियांवाला बाग किस व्यक्ति की संपत्ति थी? तो झल्ली नाम के व्यक्ति की जलियांवाला बाग संपत्ति थी। नेक्स्ट question के तरफ चलते हैं। नेक्स्ट question है, खिलाफत आंदोलन किसके खिलाफ शुरू किया गया था? तो दोस्तों खिलाफत आंदोलन मित्र राष्ट्रों के खिलाफ, विशेषकर ब्रिटेन के खिलाफ शुरू किया गया था। नेक्स्ट है, असहयोग आंदोलन कब शुरू हुआ था? तो 1 अगस्त 1920 ईस्वी को असहयोग आंदोलन शुरू किया गया था। नेक्स्ट है, रोलेट एक्ट, जलियांवाला बाग हत्याकांड और खिलाफत आंदोलन के उत्तर में गांधी जी ने कौन सा आंदोलन शुरू किया था? तो दोस्तों रोलेट एक्ट, जलियांवाला बाग हत्याकांड और खिलाफत आंदोलन के उत्तर में गांधी जी ने असहयोग आंदोलन शुरू किया था। नेक्स्ट question के तरफ चलते हैं। नेक्स्ट question है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने असहयोग आंदोलन की पुष्टि किस अधिवेशन में की थी? तो दोस्तों दिसंबर 1920 ईस्वी में नागपुर अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने असहयोग आंदोलन की पुष्टि की थी। नेक्स्ट है, गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को कब स्थगित किया था? तो 5 फरवरी 1922 ईस्वी में गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को स्थगित कर दिया गया था। दोस्तों ये आज के क्लास का लास्ट question था। फिर मिलेंगे अगले क्लास में अगले डे।
एक हजार।